Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 30 नवंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो Current Affairs Funda का वन ईयर मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें, इस वन ईयर मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा PDF कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप Current Affairs Funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे या फिर स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा PDF कंटेंट काफ़ी यूजफुल है। तो कोई भी अगर आपका डाउट है हमारे इस PDF कोड से संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखेगा। चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। हमेशा की तरह सबसे पहले आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। Rupsi airport is in which Indian state? Rupsi हवाई अड्डा भारत के किस राज्य में है? ऑप्शंस है आसाम, झारखंड, उत्तराखंड या फिर हिमाचल प्रदेश। जल्दी से आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। इसी तरह क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर फॉलो कर लीजिए, Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। Which of the following won the OTT award for best web series at the 54th International Film Festival of India held in Goa? निम्नलिखित में से किसने गोवा में आयोजित चौवनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आईएफएफआई में सर्वश्रेष्ठ वेब सीरीज ओटीटी पुरस्कार जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा पंचायत टू। आपको जानना चाहिए कि पंचायत टू जो कि एक हिंदी कॉमेडी ड्रामा सीरीज है, अमेजॉन प्राइम वीडियो पर आप इसको देख सकते हैं। इसने first ever OTT award for web series जीता है fifty fourth International Film Festival of India में, जो कि गोवा में हाल ही में आयोजित किया गया। आपको जानना चाहिए पंचायत टू को डायरेक्ट किया है दीपक कुमार मिश्रा ने और इसको लिखा है चंदन कुमार ने। Which film bagged Golden Peacock for best film at the fifty fourth International Film Festival of India? चौवनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का गोल्डन पीकॉक पुरस्कार मिला है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा एंडलेस बॉर्डर्स।
आपको जानना चाहिए कि golden peacock for best film ये दिया गया है पर्शियन मूवी एंडलेस बॉर्डर्स को, जिसको डायरेक्ट किया है अब्बास अमीनी ने। ये अवार्ड फिफ्टी फोर्थ I F F I में दिए गए गोवा में। आपको बता दें ये जो पीकॉक अवार्ड होते हैं इसमें फोर्टी लैक्स रुपीज़ की मॉनेटरी प्राइस दी जाती है और गोल्डन पीकॉक मेडल दिया जाता है। वहीं बुल्गारियन डायरेक्टर स्टीफन कोमेंडरेव, इन्हें सिल्वर पीकॉक दिया गया है बेस्ट डायरेक्टर के लिए ब्लागास लेशन इस मूवी के लिए। एक्टर पोरिया रहीमी सैम, इन्हें बेस्ट एक्टर चुना गया है इनके रोल के लिए एंडलेस बॉर्डर्स मूवी में। फ्रेंच एक्ट्रेस मेलानी थियरी, इन्हें silver peacock for best actor female award दिया गया है पार्टी ऑफ फूल्स में इनकी परफॉर्मेंस के लिए। वहीं आपको जानना चाहिए critically acclaimed Indian film maker Rishab Shetty, इन्हें स्पेशल जूरी अवार्ड दिया गया है कंतारा मूवी के लिए। वहीं रेजर आज़ाद काया जो कि एक फिल्म मेकर हैं, इन्हें award for best debut feature film of a director दिया गया है when the seedling grow movie के लिए। आपको जाना चाहिए जाने माने Hollywood actor and producer Michael Douglas, इन्हें fifty fourth Satyajit Ray life time achievement award for excellence in cinema से सम्मानित किया गया है। अब जो भी अवार्ड दिए गए हैं गोल्डन पीकॉक अवार्ड, तो इसके लिए जो जूरी रही है, इस जूरी की अध्यक्षता शेखर कपूर ने की है जो कि इंडियन फिल्म मेकर हैं, और इस कमेटी में रहे हैं Spanish cinematographer Jose Luis Alcaine, French film producers Jerome Paliard and Catherine Dussart और Australian film producer Helen Lake. Which film received the prestigious ICFT UNESCO Gandhi Medal at 54th International Film Festival of India? चौवनवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में किस फिल्म को प्रतिष्ठित ICFT यूनेस्को गांधी पदक प्राप्त हुआ है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है ड्रिफ्ट। आपको जाना चाहिए French British and Greek co production Drift, जिसे डायरेक्ट किया है एंथनी चुएन ने। इसे हाल ही में fifty fourth International Film Festival of India में ICFT यूनेस्को गांधी मेडल दिया गया है। आपको बता दें जो फिल्म है ये एक इमिग्रेंट वुमेन के बारे में है, ठीक है, उनके इमोशनल कैरेक्टर को पोर्ट्रेट करती है और वो कैरेक्टर है इसमें जैकलिन, जिसे निभाया है सिंथिया एरिवो इन्होंने। ये जो फिल्म है ये एक नोवेल पर आधारित है। नोवेल का नाम है a marker to measure drift, जिसे लिखा है अलेक्जेंडर मैक्सिस ने और इस फिल्म को को स्क्रिप्ट किया है अलेक्जेंडर मैक्सिस और सुसैन फेरेल ने। आपको जाना चाहिए जो ये अवार्ड है ICFT यूनेस्को गांधी मेडल, इसे स्टैब्लिश किया गया ICFT Paris और यूनेस्को द्वारा, और ये उस फिल्म को दिया जाता है जो कि महात्मा गांधी का जो विजन रहा है peace, non violence, compassion and universal brotherhood, ठीक है, इसको रिफ्लेक्ट करता है।
Who unveiled the crest of Yard 12706 Imphal, the third project 15B stealth guided missile destroyer? Project 15B stealth guided missile विध्वंसक परियोजना के तीसरे यार्ड 12706 इम्फाल का अनावरण किसने किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है राजनाथ सिंह। आपको जाना चाहिए डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने हाल ही में जो project 15B stealth guided missile destroyers बन रहे हैं चार, उनमें से जो तीसरा है इम्फाल यार्ड 12706, तो इसको हाल ही में इसका अनावरण किया है और BrahMos surface to surface missile और भी अदर इंडिजिनस वेपन्स इसमें फिट हैं। इस शिप को इंडियन नेवी को डिलीवर किया गया था अक्टूबर 2023 में। हमने तब भी इस क्वेश्चन को देखा था, पर इस बार और इसमें थोड़ी सी जानकारी अधिक है। और इसे बनाया है Mazagon dock ship builders limited MDL के द्वारा। अब जो ये शिप है, अगर आप इसको देखेंगे तो इसमें कांगला पैलेस लेफ्ट साइड पर जो है दर्शाया गया है, वहीं कांगला सा ये राइट साइड में दर्शाया गया है। कांगला पैलेस जो है एक important historical and archaeological site है मणिपुर की, और जो पास्ट किंगडम्स रही हैं उनकी ट्रेडिशनल सीट, जो शासन की जो जगह रही है वो ये रही है कांगला पैलेस। अगर हम बात करें कांगला सा की, तो कांगला सा मतलब ड्रैगन का हेड और लायन की बॉडी, ठीक है, एक माइथिकल है ये एक, और मणिपुर की हिस्ट्री से जुड़ा हुआ है और इसका मतलब होता है protector of its people. Kangla सा आपको बता दें स्टेट एम्बलम भी है मणिपुर का। जो फर्स्ट शिप है इस प्रोजेक्ट 15B के तहत विशाखापट्टनम, इसको 21 NOVEMBER 2021 को कमीशन किया गया था। सेकंड शिप मोरमुगांव, इसको 18 दिसंबर 2022 को कमीशन किया गया। थर्ड शिप इम्फाल यही है, और फोर्थ शिप सूरत, इसको लॉन्च किया गया 17 मई 2022 को, पर अभी इसको कमीशन नहीं किया गया, ये एडवांस स्टेज पर है अपने कमीशन होने के। Asia largest open air annual trade fair Bali Jatra या Yatra was inaugurated in which state? Asia का सबसे बड़ा ओपन एयर वार्षिक व्यापार मेला बाली यात्रा ये यात्रा का उद्घाटन किस राज्य में किया गया? सही आंसर ऑप्शन बी है ओडिशा। आपको जानना चाहिए एशिया का largest open air annual trade fair Bali Jatra, जो कि एंशिएंट मैरीटाइम लेगेसी को रिप्रेजेंट करता है उड़ीसा की, ये हाल ही में महानदी रिवर के तट पर इनोग्रेट किया गया है कटक में। तो कार्तिक पूर्णिमा को इसकी शुरुआत होती है और 4 दिसंबर तक ये चलेगा। आपको बता दें एंशिएंट टाइम में जो सादाबाज यानी कि ओडिया मैरिनर्स जो तैराक होते थे उड़ीसा के, वो लंबी यात्रा किया करते थे बाली, जावा, सुमात्रा, बोर्नियो, जो कि सभी इंडोनेशिया में और श्रीलंका में, जिसे पहले सिलोन के नाम से जाना जाता था, ठीक है, ट्रेड के लिए, कल्चर एक्सपेंशन के लिए वो सेलिंग किया करते थे, तो उन्हीं से संबंधित है ये बाली यात्रा।
Defence ministry inked rupees 2956 crore contract with which company to procure 16 super rapid gun mount for navy. रक्षा मंत्रालय ने नौसेना के लिए 16 सुपर रैपिड गन माउंट खरीदने के लिए किस कंपनी के साथ उनतीस सौ छप्पन करोड़ रुपए का अनुबंध किया है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा बीएचईएल। आपको जानना चाहिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड यानी कि बीएचईएल हरिद्वार के साथ एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया है, जिसके तहत डिफेंस मिनिस्ट्री इंडियन नेवी के लिए सिक्सटीन सोलह upgraded super rapid gun mount खरीदेगी। ठीक है, और टोटल कॉस्ट रहेगा इस प्रोजेक्ट का दो हज़ार नौ सौ छप्पन crore. Upgraded S R G M is a medium calibre anti missile anti aircraft point defence weapon system which provides a sustained rate of fire and high accuracy. Fourth edition of the annual ASEAN India Grassroots Innovation Forum A I G I F was launched in which country? वार्षिक ASEAN India grassroots innovation forum का चौथा संस्करण किस देश में लॉन्च किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन सी है मलेशिया। आपको जानना चाहिए कि ASEAN India grassroots innovation forum A I G I F का फोर्थ एडिशन हाल ही में लांगकावी मलेशिया में इनोग्रेट किया गया है। भारत सहित जो दस, भारत के अलावा जो दस आसियान मेंबर स्टेट्स हैं यानी कि ए एम एस, तो इनके रिप्रेजेंटेटिव्स ने इसमें पार्टिसिपेट किया है। आपको जानना चाहिए जो ये ए आई जी I F है एक एनुअल प्रोग्राम है जो कि भारत और आसियान मेंबर स्टेट्स के बीच में कोऑपरेशन को बढ़ावा देता है, चाहे वो साइंस के फील्ड में हो, टेक्नोलॉजी के फील्ड में या फिर इनोवेशन के फील्ड में हो। जकार्ता इंडोनेशिया में फर्स्ट एडिशन हुआ था इस ए आई जी I F का दो हज़ार अट्ठारह में। Which union minister launched the national outreach program on Anganwadi protocol for children with disabilities? किस केंद्रीय मंत्री ने विकलांग बच्चों के लिए आंगनवाड़ी प्रोटोकॉल पर राष्ट्रीय आउटरीच कार्यक्रम शुरू किया? सही आंसर ऑप्शन ए स्मृति ईरानी। आपको जानना चाहिए union minister for women and child development Smriti Irani, इन्होंने national outreach programme on Anganwadi protocol for divyang children को लॉन्च किया है। The protocol embraces a social model for Divyangjan inclusion nutrition care. It includes screening for early disability signs, inclusion in community events, and referral support through ASHA and A N M teams. तो जो दिव्यांग दिव्यांगजन चिल्ड्रन है उनमें उनका जो न्यूट्रिशन केयर है वो सरकार द्वारा देखा जाएगा। ठीक है, डिसेबिलिटी साइन कुछ अर्ली हो रहे हैं उसको डिटेक्ट किया जाएगा। Researchers have discovered a new plant species of the genus Impatiens Balsaminaceae in which tiger reserve? शोधकर्ताओं ने किस टाइगर रिजर्व में जीनस इम्पेशियंस बालसामिनेसी की एक नई पौधे प्रजाति की खोज की है? सही आंसर ऑप्शन डी है कलक्कड़ मुंडनथुरई टाइगर रिजर्व। आपको जाना चाहिए कि रिसर्चर्स ने एक नई प्लांट स्पीसीज जो कि इम्पेशियंट बालासामिनेसी इस जीनस की है, इसको डिस्कवर किया है कलक्कड़ मुंडनथुरई टाइगर रिजर्व तिरुनेलवेली में। आपको बता दें जो प्लांट है ये केवल अगस्त्यमलाई रीजन जो है सदर्न वेस्टर्न घाट का यहीं पर पाया जाता है और ये जो प्लांट है ये स्केपिजेरस ग्रुप से बिलोंग करता है जो कि मानसून सीजन में ही पाया जाता है। इस स्पीसीज का नाम रखा गया है इम्पेशियंस करुपुस्वामी। किसके नाम पर है? एस करुपुस्वामी के नाम पर, जो कि जिनका टैक्सोनॉमी में काफ़ी कंट्रीब्यूशन रहा है। Which airline has recently launched AI chatbot 6 Sky to help customers in flight ticket booking? हाल ही में किस एयरलाइन ने ग्राहकों को फ्लाइट टिकट बुकिंग में मदद के लिए एआई चैटबॉट 6 स्काई लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन ए है इंडिगो। आपको जाना चाहिए कि इंटरग्लोब एविएशन लिमिटेड जो कि पेरेंट कंपनी है इंडिगो की, इन्होंने हाल ही में एक एआई चैटबॉट लॉन्च किया जिसका नाम है सिक्स स्काई, ठीक है, ताकि जो कस्टमर सर्विस एक्सपीरियंस है वो इन्हेंस हो सके। तो इंडिगो जो है गुड़गांव बेस्ड एक लो कॉस्ट एयरलाइन है। अब इस एआई चैटबॉट की मदद से जो बुकिंग प्रोसेस है वो काफ़ी सिंपल हो जा रहा है और जो सर्विस एजेंट है उनका कार्य भी 75% तक कम हो गया है। Who clinched World Six Red Women Snooker Championships? विश्व सिक्स रेड महिला स्नूकर चैंपियनशिप किसने जीती? सही आंसर ऑप्शन बी है विद्या पिल्लई। देखिए World Six Red Women Snooker Championship हाल ही में दोहा कतर में संपन्न हुई है और विद्या पिल्लई ने यहाँ पर गोल्ड मेडल का गोल्ड मेडल जीता है और इस वर्ल्ड चैंपियनशिप को जीता है। इन्होंने फाइनल में अनुपमा रामचंद्रन जो कि भारत की हैं इनको हराया, तो अनुपमा रामचंद्रन को सिल्वर मेडल मिला है। अच्छा, एक और चीज़ आप जानिएगा, बात कर रहे हैं अब हम बैडमिंटन संबंधित, चाइना मास्टर्स बैडमिंटन 2023, यहाँ पर जो भारत की फेमस जोड़ी है बैडमिंटन की सात्विक साईराज रांकी रेड्डी एंड चिराग शेट्टी, ये फाइनल में हार गए हैं Chinese pair Liang Weikeng and Wang Chang से। ठीक है, तो इन्होंने मेंस डबल्स फाइनल में सिल्वर मेडल जीता है। Which state won the 13th Hockey India Senior Men's National Championship 2023 in Chennai? Chennai में तेरहवीं हॉकी इंडिया सीनियर पुरुष राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2023 किस किस स्टेट ने जीती? सही आंसर ऑप्शन ए है पंजाब।
देखिए, पंजाब ने हरियाणा को हराकर thirteenth hockey India senior men's national championship 2023 जीत ली है, यानी कि पंजाब ने गोल्ड मेडल जीता है। ये championship mayor Radhakrishnan hockey stadium Chennai में आयोजित की गई है। वहीं तमिलनाडु ने कर्नाटक को हराकर ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तीसरे स्थान पर तमिलनाडु रहा है। आपको एक और करंट अफेयर जानना चाहिए। अनाहत सिंह दिल्ली की हैं, तो ये पंद्रह साल की है और इन्होंने एक रिकॉर्ड बनाया कि ये सेकंड यंगेस्ट टाइटल विनर बन गई हैं। इन्होंने हाल ही में seventy ninth national squash championship 2023 जीती है। तो ये सेकंड यंगेस्ट हैं, इनसे पहले जो यंगेस्ट हैं वो ज्योत्सना चिनप्पा रही हैं। तो इन्होंने फाइनल में तन्वी खन्ना को हराया है। वहीं अगर हम मेंस टाइटल की बात करें स्क्वैश में, इसी नेशनल स्क्वैश चैंपियनशिप में, तो ये जीता है वेलावन सेंथिल कुमार ने, तमिलनाडु से है। तो याद रखिएगा अनाहत सिंह किससे संबंधित है, स्क्वैश से संबंधित है। Which country announce to scrap new anti smoking laws? किस देश ने नए धूम्रपान विरोधी कानूनों को खत्म करने की घोषणा की है? सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा, न्यूजीलैंड। देखिए, न्यूजीलैंड के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं क्रिस्टोफर लुक्सन। इन्होंने अनाउंस किया है कि गवर्नमेंट जो एंटी, जो नए एंटी स्मोकिंग लॉज आने वाले हैं, अस्तित्व में इफेक्टिव होने वाले हैं, इफेक्टिव होने से पहले ही हम उनको जो है स्क्रैप कर देंगे, उनको ख़त्म कर देंगे। आपको बता दें, इनसे पहले जो यहाँ की प्राइम मिनिस्टर रही जेसिंडा आर्डन, इन्होंने कुछ एंटी स्मोकिंग लॉज लाए थे जिसमें ये कहा गया था कि जो दो हज़ार आठ, दो हज़ार आठ के बाद जिनका जन्म हुआ है उन्हें सिगरेट नहीं मिलेगी, क्योंकि न्यूजीलैंड में जो है ये स्मोकिंग जो है एक काफ़ी लीडिंग कॉज है प्रिवेंट जो है डेथ्स का, ठीक है। तो इसलिए ये लॉज बनाए गए थे कि जो यंग जनरेशन है उनको ये सिगरेट की आदत ना रहे। पर अब इस तरह के जो लॉज बनाए गए थे वो अभी अस्तित्व में नहीं आए, अस्तित्व में आने से पहले ही उनको ख़त्म कर दिया जाएगा नए प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। Who launched the Investor Risk Reduction Access IRRA platform at the Bombay Stock Exchange BSE? Bombay Stock Exchange में Investor Risk Reduction Access platform किसने लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन बी है, माधवी पुरी बुच। देखिए, Securities and Exchange Board of India यानी कि सेबी की चेयरपर्सन है माधवी पुरी बुच। इन्होंने Investor Risk Reduction Access platform IRRA platform launch किया है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई में। ये जो प्लेटफॉर्म है ये इन्वेस्टर्स के लिए सेफ्टी नेट की तरह कार्य करता है। कभी-कभी क्या होता है कि टेक्निकल ग्लिचेस हो जाते हैं जिसके कारण जो इन्वेस्टर है वो जो अपना ट्रेड है उसका बीच में ही रह जाता है, या फिर जो ओपन पोजीशन है वो क्लोज नहीं हो पाती है, जो पेंडिंग ऑर्डर है वो कैंसिल नहीं हो पाता है। तो वो सभी दिक्कतें अब इस प्लेटफॉर्म से जो है दूर हो जाएंगी। ये जो IRRA है, investor risk reduction access platform, इसकी फुल फॉर्म भी याद रखिएगा। ऐसा भी आ जाता है कि IRRA का मतलब क्या है, हाल ही में इन्होंने लॉन्च किया है, ठीक है, इस तरह संबंधित। तो इसे जॉइंटली डेवलप किया गया है BSE, NSE, NCDEX, MCX and Metropolitan Stock Exchange of India MSE के द्वारा।
How many Indian women are featured in the BBC 100 Women 2023 list? BBC 100 महिला 2023, बीबीसी 100 महिला 2023 की सूची में कितनी भारतीय महिलाएं शामिल हैं? सही आंसर ऑप्शन बी है 3। ये गलती से बी लिखा गया, 3 है ना। देखिए 3 इंडियन वुमेन जिनमें बॉलीवुड एक्ट्रेस दिया मिर्जा हैं और कैप्टन है Indian national women cricket team Harmanpreet Kaur, ठीक है, तो ये हाल ही में जगह बना पाई है बीबीसी 100 वीमेन लिस्ट 2023 में। इनके अलावा जो तीसरी महिला है भारत की ओर से, यह independent photographer Aarti Kumar Rao. Which company has recently partnered with India Post to introduce automated digital parcel lockers at post offices? हाल ही में किस कंपनी ने डाकघरों में स्वचालित डिजिटल पार्सल लॉकर पेश करने के लिए इंडिया पोस्ट के साथ साझेदारी की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन नहीं रहेगा ब्लू डार्ट। देखिए ब्लू डार्ट एक्सप्रेस लिमिटेड ने हाल ही में इंडिया पोस्ट के साथ पार्टनरशिप की है। इस पार्टनरशिप के तहत जो ब्लू डार्ट है ये automated digital parcel lockers introduce कर रहा है कुछ सिलेक्टेड पोस्ट ऑफिसेज में। These new lockers will provide customers with an alternative delivery method that does away with the need for personal receipt or signing upon package delivery. World's first 3D printed temple has come up in which state? विश्व का पहला 3D मुद्रित मंदिर किस राज्य में बनाया गया है? सही आंसर ऑप्शन बी तेलंगाना है। आपको जाना चाहिए तेलंगाना में वर्ल्ड का फर्स्ट 3D printed temple बनाया गया है। ये तमिलनाडु के सिद्दीपेट डिस्ट्रिक्ट के बुरुगुपल्ली में स्थित है। आपको बता दें इस टेम्पल को बनाया गया है हैदराबाद अप्सुजा इंफ्राटेक और सिंप्लीफोर्ज क्रिएशंस के द्वारा। लगभग 3 महीने इसमें लगे हैं। 35.5 फीट टॉल और 4000 स्क्वायर फीट में फैला हुआ है मंदिर है। इसमें 3 जो है सैंक्टम्स हैं। एक तो है लॉर्ड गणेशा से संबंधित, दूसरा है लॉर्ड शंकर से संबंधित, तीसरा है गॉडेस पार्वती से संबंधित। और इससे पहले हमने ये देखा था, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन था कि इंडिया का first three D printed post office Bengaluru में इनोग्रेट किया गया। ठीक है, एल एन टी और आई I T Madras ने बनाया इसको। प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। Which city is hosting the COP 28? Dubai UAE. When is the Red Planet Day observed? 28 November. Where is Silkyara Barkot tunnel located? Uttarkashi Uttarakhand. हाल ही में 41 ट्रैप्ड लेबरर्स को यहाँ से रेस्क्यू किया गया है। Yuki Bhambri is an Indian sports player. He plays which sport? Tennis. International Day of Solidarity with the Palestinian people is observed on which day? Answer is 29th November. आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए।
चलिए आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे। How many credit information companies are there in India? How many all India financial institutions are there in India? When is the day of remembrance for all victims of chemical warfare observed? After being retained by Gujarat Titans, which IPL player made a move to Mumbai Indians? Who has recently been made the captain of all three formats of the South African women's cricket team? इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में पार्टिसिपेट करने की कोशिश कीजिए। साथ ही Current Affairs Funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को आप शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.